इस रास्तों में ना ही दूध वाला दूध देने आएगा, ना ही सब्जी वाला सब्जी बेचने आएगा, ना ही कोई यहाँ पर कुछ करने आएगा, क्योंकि भाई दूर से ही इतना खतरनाक दिख रहा है तो कौन आएगा अपनी जान को जोखिम डाल के।
सुबह नगर कमिश्नर ध्रुव साहब से की, उनको वीडियो डाला और भी इसके आठ साल पहले भी मैंने इसका वीडियो डाला था, सब कमिश्नर डाला था, आज तक कोई नहीं कार्रवाई कार्रवाई नहीं हुई। ना हमारे एरिया में ना रोड और नाली कुछ भी नहीं है।
मेरा तो एक ही गुजारिश है कि आखिर कब वास्तविक रूप से नेता इस विषय पे गंभीरता से सोचेगा। कभी किसी से पूछो तो कहते हैं अवैध बस्ती है, तो जब अवैध बस्ती है तो निगम किस आधार पर यहाँ से टैक्स लेती है?
हमारे घरों में सांप बिच्छू होते, एक बार तो रात में मेरे हाथ में सांप लिपट गया था, उस दिन संयोग से अच्छा था कि मैं बच गया। हर बार किस्मत साथ नहीं देती थी।
नगर निगम से लेकर नेताओं की सारी पोल खुल गई। जो लोग विकास का ढिंडोरा पीटते हैं, जो लोग कहते हैं हमने विकास किया, ये उनके लिए प्रश्न चिन्ह है। वो आकर देखें और समझें इस बात को और चिंतन करें कि वास्तविक रूप से विकास का क्या स्वरूप ऐसा होना चाहिए।
तस्वीर में जिस दृश्य को आप देख रहे हैं ये मुंबई नहीं, ये Bhilai है। और Bhilai की भी ड्रेनेज System जो है उसकी तारीफ करनी पड़ेगी कि इतनी पॉश Colony, बड़े-बड़े घर, मगर व्यवस्था ऐसी कि घुटने तक पानी में खड़ा होना पड़ रहा है महज 12 घंटे 14 घंटे की बारिश में। साकेत Colony में, साकेत नगर में है हम मौजूद, सड़क नंबर 2 के आसपास का ये क्षेत्र है, जहां पर अभी इस वक्त जब हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं दोपहर के लगभग 12 से 1 बजे का समय हो रहा है और जब सुबह 9 से 10 बजे का आप दृश्य देखते तो आप भी कहते, क्योंकि ये पानी लगभग आधा हो चुका है। इससे पहले कमर तक का पानी था, लोगों के घरों तक में पानी घुसा हुआ था। अब व्यवस्था और समस्या लगातार सुबह से, जब से रात से बारिश हो रही है, सुबह लगातार हमारे पास फोन आना शुरू हो गए कि Bhilai के अलग-अलग जगहों पर जो है पानी का जल भराव हो गया है। Bhilai नगर निगम क्षेत्र अंतर्गत चाहे वो साकेत नगर हो, चाहे वो कोसा नाला हो, चाहे वो कोई सेक्टर एरिया हो, चाहे वो तमाम दूसरे जगह हो, हर जगह पर पानी भरा हुआ है। और जैसा कि हम तस्वीरों में या खबरों के माध्यम से मुंबई की स्थिति देखते हैं कि वहां का ड्रेनेज System इतना खराब है कि पानी भरता तो है मगर निकासी नहीं होती, पानी निकलता नहीं है। लोग हैं जो समस्या से पीड़ित हैं और लगातार इस Colony को लेकर डेवलपमेंट की बात की जाती है मगर डेवलपमेंट नहीं होता है। बातचीत करते हैं कि आखिर समस्या क्या है और क्यों इसका सुधार नहीं हो पा रहा है। सर नमस्कार, क्या स्थिति थी सुबह की, पहले ये बताइए।
नमस्कार, मेरा नाम सवेरे एक तरह से सब पानी घुटनों तक ऊपर तक रहा और हमारे घर के अंदर तक पानी आ गया था। इसकी मैंने शिकायत सुबेरे नगर कमिश्नर ध्रुव साहब से की, उनको वीडियो डाला और भी इसके आठ साल पहले भी मैंने इसका वीडियो डाला था, सब कमिश्नर डाला था, आज तक कोई नहीं कार्रवाई कार्रवाई नहीं हुई। ना हमारे एरिया में ना रोड और नाली कुछ भी नहीं है।
और ये colony अवैध बोलते थे, हम colony का पूरा बराबर प्रॉपर्टी टैक्स देते हैं और colony वैध हो चुकी है हमारी, वैध हो चुकी है और हमारे घर का नियमितीकरण भी हो चुका है।
वैध हो चुकी है। साकेत नगर को लेकर कई साकेत नगर को लेके पहले चर्चाएँ चलती थी कि यहाँ जो टीएनसी अप्रूवल नहीं है, इसीलिए यहाँ पर सड़क नाली नहीं बनती है, तो उसकी क्या स्थिति है?
हाँ जी। जी, colony वैध हो चुकी है पूरी और इसको नीरज पाल जी और कमिश्नर साहब जो रोहित व्यासी, उन्होंने भी इसको वेरीफाइड किया है। यहाँ साकेत नगर में तीन चार साकेत नगर है, जो हमारी colony है वो वेरीफाइड हो चुकी है। पूरा टैक्स एक करोड़ पैंतालीस लाख टैक्स जाता है जी यहाँ से। उसके बाद भी हमारा टैक्स नहीं, कुछ भी विकास नहीं हो रहा।
टैक्स कहाँ यूज होता है?
पता नहीं जी, ये लोग हमारे टैक्स से एक बार तो उन्होंने बोला कि हमारे टैक्स से हम हमने निगम कर्मचारी को पेमेंट दी गई है, यहाँ तक हमको बोला गया पेमेंट नहीं है ये। हम बताइए, हमारा टैक्स देने के बाद हमको हमारे को कुछ नहीं मिल रहा। हमारे घरों में सांप बिच्छू होते। एक बार तो रात में मेरे हाथ में सांप लिपट के गया था, उस दिन संयोग से अच्छा था कि मैं बच गया। हर बार किस्मत साथ नहीं देती जी।
तो घर में यहाँ सबके घर में लगभग गाड़ियाँ भी होंगी, वो गाड़ियों को कहाँ रखा गया? क्या स्थिति?
भैया गाड़ियों को यहाँ से मैं दूर दूर पे रख के आता हूँ, नहीं होता यहाँ पानी भर जाता फिर मैं अपने वैशाली नगर जाके घर में भाई के घर में खड़ा करके आता हूँ गाड़ी। ये पोजीशन हो जाती है जी। और यहाँ पे देखिए पानी में, यहाँ पर आगे इस colony के आगे लास्ट में शुक्ला जी घर है, उनकी कार इसमें खराब भी हो चुकी है इसी पानी में, कार सीज हो चुकी थी उनकी इंजन।
पानी भर जाता होगा तो कार तो खराब होना। ये यही नाला है, यहीं से पूरा पानी आता है क्या?
हाँ, ये कुर्सी पार का जो नाला है, कुर्सी पार से आते हैं, रुंगटा में मिलता है ये पानी।
हाँ जी।
ये पाना नाली पूरा वहीं से आता है पानी, और ये पानी पूरा हमारे क्षेत्र में बरसात में भर जाता है जी। आज तक ऐसी कोई ठोस पहल नहीं की गई है इसकी।
आइए आपको ऐसे जी
हर बार प्रस्ताव बनता है, रायपुर जाता है, पता नहीं कब वो प्रस्ताव बनना है, अभी तक प्रस्ताव पास होके नहीं आया जी।
कितने सालों से समस्या है?
ये समस्या आठ नौ साल से बनी हुई है लगातार जी।
और कब इसको यहाँ को लीगल colony का दर्जा मिला है?
इसको हो गया दो दो साल हो गया जी।
अब लीगल colony का दर्जा मिल गया तो अब तो विकास हो जाना चाहिए।
जी।
ठीक है, तो ये समस्या है। आपको पूरा मंजर दिखाते किस प्रकार की बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो गई है। थोड़ा संभल के चलना पड़ रहा है क्योंकि पानी है, बहाव हो रहा है पानी का और सांप बिच्छू तमाम चीजें आने, आने की आशंकाएँ हैं। घुटने तक पानी है और आगे भी दिखाएँगे, ये सिर्फ एक जगह का नहीं पूरे मोहल्ले का यही हाल है। जो अपने अपने घर के सामने गिट्टी डाल के और तमाम मुरुम डाल के ऊँचा कर लिए हैं वो तो सेफ हैं, मगर बाकी लोग जहाँ यहाँ रोड का डेवलपमेंट होना था वो बिल्कुल नहीं है। सामने आपको एक बुलेरो कार दिखाई दे रही होगी, आपको दिखा दें कि उस वो बुलेरो कार भी डूब चुकी थी, लगभग आधी कार जो है वो डूब चुकी थी और यही स्थिति जो है वो तमाम पूरे मोहल्ले में है। और यहाँ से आपको देखने के मिलेगा बाढ़ का मंजर, क्योंकि जिस तेज रफ्तार से पानी फ्लो हो रहा है, जिस तेज रफ्तार से ये सारी चीजें हो रही है, और इसी तेज रफ्तार में लोग जो है वो।
गाड़ी चलाकर गाड़ी में छोटे-छोटे बच्चों को बैठाकर जा रहे हैं। आप तस्वीर में देख पा रहे होंगे किस प्रकार से छोटे-छोटे बच्चों को वो गाड़ी के पीछे बैठाकर लेकर जा रहे हैं और कहीं भी गड्ढे हो सकते हैं, क्योंकि पानी में हमें खुद समझ नहीं आ रहा है कि कहाँ पर गड्ढे हैं और कहाँ पर सही सड़क है। हम चलते-चलते क्या पता हम भी गिर सकते हैं, तो गाड़ी में चलने वाला वो शख्स क्यों नहीं। और यही स्थिति पूरे colony की है। आपको मैं घर दिखाना चाहूंगा, जिस प्रकार से बड़े-बड़े बिल्डिंगें बनी हुई हैं, बड़े-बड़े पॉर्श घर बने हुए हैं, एक अच्छे खासे पैसे लगाकर घर बने हुए हैं। यहाँ की जो जनता है सस्ते जमीन के लालच में colony में घर तो ले लेती है, मगर बिल्डर से ये पूछना भूल जाती है कि भाई यहाँ टीएनसी अप्रूव्ड है कि नहीं, रेरा अप्रूव्ड है कि नहीं, यहाँ विकास निगम करेगी या नहीं करेगी। और यही सब चीजों का ध्यान नहीं देती हैं और फिर बारिश के समय या अन्य समय में ये सारी परेशानियां होने लगती है। Colony के और भी लोग हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे। आप गाड़ी में देखिए, जिस प्रकार से गाड़ी में जो कचरा फंसा हुआ है वो साफ दर्शाता है कि जो पानी है वो उस लेवल से भी ऊपर के लेवल में था, तब जाकर बहता हुआ कचरा उस गाड़ी में जाकर फंसा है। और यही पूरी स्थिति है। और आप जहां तक दूर तक जहां तक देखें, पानी इसी प्रकार से लबालब जो है वो भरा हुआ है। और भी शख्स हमारे साथ मौजूद हैं जो इस परेशानी से जूझ रहे हैं। घर से बाहर निकलना तक मुहाल हो गया है, घर से बाहर निकलने की भी स्थिति नहीं है। जी सर, किस प्रकार की स्थिति, कब से आप यहाँ रह रहे हैं?
मैं तो अभी कुछ दिन हुआ है यहाँ मेरे को, दो चार महीने ही हुआ, लेकिन पानी की पहली बार नज़ारा देख रहे हैं।
पहली बारिश का नजारा देख लिए मतलब
ताबड़तोड़ पानी अभी तो कुछ कम हुआ है, लेकिन सवाल यही उठता है, जैसे आप जैसे जागरूक लोग इस समस्याओं को शासन तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं, मेरा तो एक ही गुजारिश है कि आखिर कब वास्तविक रूप से नेता इस विषय पे गंभीरता से सोचेगा। कभी किसी से पूछो तो कहते हैं अवैध बस्ती है, तो जब अवैध बस्ती है तो निगम किस आधार पर यहाँ से टैक्स लेती है, किस आधार पर संपत्ति कर लेती है, किस आधार पर बस्ती को बसाया जाता है, किस किस हिसाब से यहाँ मकान को बनाने की अनुमति दी जाती है, ये सब चीज़ सोचना चाहिए। और
अवैध मतलब अवैध, यहाँ कोई कुछ नहीं कर सकता,
कुछ नहीं कर सकता। और जब संपत्ति कर लेना हो तो वैध है, वोट लेना हो तो वैध है, लाइट लगाना हो तो वैध है, आपको टैक्स चाहिए तो वैध है। खाली जब आप अपनी बात को रखना चाहें कि यहाँ पे निकासी की समस्या क्यों नहीं है,
मतलब जब सरकार का फायदा हो तो वैध है और जब जनता की बारी आई तो अवैध।
अवैध है। बस इस समस्या से जूझ रहे हैं। और फिर ये पानी है, मौसम की मार है, सबको झेलना है, हम भी झेल रहे हैं।
लेकिन अ, सर एक बड़ा सवाल खड़े होता है, सावन का मौसम चल रहा है, बारिश का मौसम है, इसमें तो इंसान उम्मीद करता है कि भैया पूरे 24/7 जो है बारिश हो सकती है, उसमें अब 12 घंटे की बारिश में ये हाल है कि अगर लगातार 2 दिन बारिश हो जाए तो क्या स्थिति होगी।
हो सकता है, सवाल ही नहीं। वो तो महादेव की कृपा है कि चौबीस घंटे नहीं गिरा, बारह घंटे में नगर निगम से लेकर नेताओं की सारी पोल खुल गई। जो लोग विकास का ढिंडोरा पीटते हैं, जो लोग कहते हैं हमने विकास किया, ये उनके लिए प्रश्न चिन्ह है। वो आकर देखें और समझें इस बात को और चिंतन करें कि वास्तविक रूप से विकास का क्या स्वरूप ऐसा होना चाहिए।
कि घरों तक पानी घुस रहा है, लोगों की गाड़ियाँ डूब रही हैं, लोगों की बाइकें डूब रही हैं, घुटने तक पानी आ गया, लोग बाहर निकल नहीं सकते हैं। ये स्थिति मात्र 12 घंटे में, अगर 24 घंटे गिर जाएगा तो क्या आलम होगा।
ये स्थिति है। आगे भी हम आपको दिखाएँगे कि किस प्रकार का पूरा मंजर है, किस प्रकार से लोग जो है इस परेशानी से जूझ रहे हैं। आप देख सकते हैं, आप वो वाटर लेवल को देख सकते हैं, कहीं पर आ, हमारा पैर जो है वो स्पष्ट दिखाई दे रहा है और कहीं कहीं पर घुटने घुटने तक हम डूब जा रहे हैं, घुटने घुटने तक पानी आ रहा है। और ये मंजर है, इसी मंजर से लोगों को अगर लगातार बारिश होती रही तो पानी जो है वो बढ़ता रहेगा लेवल, और इसी पानी से होते हुए जो छोटे-छोटे बच्चे हैं उन्हें स्कूल जाना होगा, जो बुजुर्ग हैं उन्हें काम से कहीं निकलना है तो निकलना होगा, और जिस जो ड्यूटी पेशा है, नौकरी पेशा है, उन्हें ड्यूटी करने के लिए इन्हीं सारे रास्तों से होकर गुजर कर जाना पड़ेगा। इस रास्तों में ना ही दूध वाला दूध देने आएगा, ना ही सब्जी वाला सब्जी बेचने आएगा, ना ही कोई यहाँ पर कुछ करने आएगा, क्योंकि भाई दूर से ही इतना खतरनाक दिख रहा है तो कौन आएगा अपनी जान को जोखिम डाल के, अपने सामान को जोखिम डाल के इस colony में, इस जगह पर। और ये जो मंजर है, ये इसके बारे में कब चिंतन विषय होगा, कब जो खूबसूरत Bhilai की बातें होती है, जो डेवलप्ड Bhilai की बातें होती है, कब इस इसकी चर्चा होगी, और चर्चा के बाद कब विचार किया जाएगा, और विचार के बाद कब ये सारी चीजें जो है वो दुरुस्त की जाएगी, ये देखने वाली बात है। और ये तस्वीर के माध्यम से हम आपको दिखाएँगे कि पूरे शहर में, पूरे Bhilai शहर में, durg शहर में कहाँ कहाँ पर इस प्रकार की या इससे भी भयावह स्थिति जो है वो बनी हुई है। और ये सारी पोल नगर निगम या सरकार की सारी पोल जो है वो खुलती हुई दिखाई दे रही है। जो डेवलपमेंट का ढकोसला करते हैं, जो डेवलपमेंट की बातें करते हैं, मगर हाथ कुछ नहीं आता। जब परीक्षा की घड़ी आती है तो सब फेल होते दिखाई देते हैं, और यही परीक्षा की घड़ी है। ये ये वो मंजर है कि हमारे कैमरामैन साथी खुशवंत जो हमारे साथ मौजूद है, उनका एक चप्पल भी बह चुका है यहाँ से। इस प्रकार का तेज बहाव में पानी है, और जब चप्पलें बह रही है तो लोग, लोगों का बहना कोई शक की बात नहीं है, ये भी चीजें हो सकती है। तो आप इस प्रकार के डेवलपमेंट के बारे में, इस इतनी पॉश colony के बारे में क्या कहना चाहेंगे, साकेत नगर के बारे में क्या कहना चाहेंगे, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं।